नमस्कार दोस्तों सरकारी चपग्यान के ओपिशेल यूटूब चेनल पर आप सभी का स्वागते। नमस्कार दोस्तों वीडियो में आके बढ़ने से पहले आप स्वागते। आप सभी से रिक्वेस्ट करने चाओंगा। अगर अभी तक आपने आपने यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहां से आप इसका official notification डाउनलोड कर सकते हैं इस बर्तिक लिए अपना online application form submit कर सकते हैं आपको यहां पर employment notice पर आने के बाद में आप यहां से अपने admit cards की information ले सकते हैं interview notice से संबंदित information ले सकते हैं जो भी यहां पर departmental exam content करवाई जाती है उनसे संबंदित information आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी साथी में result and answer की से संबंदित information भी आपको यहां पर मिल जाती है and इसी के साथ में syllabus और vacant position से संबंदित information आप यहां से easily ले सकते हैं नीचे description box में मैं इसका official notification का link आपको provide कर दूँगा जहां से आप इस बरती का official notification डाइरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं सो KVS की यह vacancies है केंदरे विद्याले संगठर की तरब से इन vacancies को यहां पर निकाला गया है साथी में दोस्तों अगर मैं आपर बात कुरूं vacancies के overview के बारे में तो देखिए दोस्तों जो post यहां पर रखी गई है यह primary teacher PIT के लिए vacancies आपको देखने को मिल जाएगी साथी में primary teacher music के लिए vacancies देखने को मिल जाएगी training graduate teacher DGT post के लिए vacancies रखी गई है साथी में post graduate teacher PGT post के लिए vacancies यहां पर रखी गई है voice principal और principal post के लिए vacancies आपके लिए देखने को मिल जाएंगे साथी मैं librarian पद के लिए आपकी काभी अची काशी vacancies यहाँ पर रखी गई है तो आप इनके लिए अपना online application form submit कर पाएंगे अगर मैं आप पर बात करूँ KBS recruitment 2022 के overview के बारे में साथी में दूस्तों Central level की आपकी exam होने वाली है Central government job आपको यहाँ पर मिलेगी mode of application आपका online रहेगा आप अपना online application form submit कर पाएंगे offline आपसे application form नहीं लिए जाएंगे mode of exam आपका offline रहेगा आप अपनी offline exam दे पाएंगे written exam और interview के आधार पर आपका selection process यहाँ पर रहने वाला है age limit के बारे में बात कर लिए तो PIT के लिए 30 year तक के अपना application form submit कर सकते हैं TGT post के लिए 35 साल और PGT post के लिए 40 साल तक के अपना application form submit कर पाएंगे इसी के साथ मैं official website आपके kbs.nich.in रहीगी आपका जो official notification है September 2022 को release किया गया है 25 सिप्टमबर से आपके online application form start होंगे 27 October 2022 आप सभी के लिए यहाँ पर application की last date रखी जाएगी 27 October तक आप अपना application form यहाँ पर submit कर पाएंगे अपनी application piece यहाँ पर जमा करवा सकते हैं आपके जो online form में correction होंगे मतलब कि अगर आपके form पड़ती टाइम पर कोई भी गलती हो गई है तो यहाँ पर आपको correction का भी time दिया जाएगा 28 October 2022 से आपके correction date आपकी start रहीगी इसी के साथ में आपका जो exam यहाँ पर connect करवाई जाएगा PGT, TGT और PIT post के लिए यह December 2022 में conduct करवाई जाएगा November 2022 में आपको admit card देखने को मिल जाएगे सुपरेंट्स इसी के साथ में आगर मैं आपर बात करूँ answer geek के बारे में तो देखे January 2023 में आपको जो KBS की recruitment है इनके लिए answer की देखने को मिल जाएगी इसी के साथ में अगर हम बात करें application fees के बारे में तो अगर आप यहाँ पर principal, voice principal post के लिए apply करते हैं तो आपको 1500 रुपए application fees जमा करवानी होगी साथी में अगर आप TGT, PGT और PIT post के लिए apply करते हैं तो आपको 1000 रुपए application fees जमा करवानी होगी अगर हम बात करें यहाँ पर KBS recruitment के eligibility criteria के बारे में तो देखें जो आपकी educational qualification यहाँ पर रखी गई है उससे फ़ले हम बात करते हैं age limit के बारे में तो अगर आप PGT, TGT और PIT post के लिए अपना application form सम्भीट करना चाहते हैं तो 30, 35 और 40 सार्त के candidate अपना application form submit कर सकते हैं यहाँ पर SC, HD category को 5 साल की छूट मिलने वाली है साथी मैं OBC candidate को 3 साल की government rules के अनुसार यहाँ पर छूट मिलने वाली है अगर मैं educational qualification के बारे में बात करूँ तो देखें अगर आप PGT post के लिए अपलाई करना चाहते हैं इसी के साथ में दूस्तों अगर मैं आपर बात करूँ PGT post के लिए तो देखें अगर आपने 50% mark के साथ में BE, BTEC या फिर अपना जो है graduation complete किया है तो आप यहाँ पर अपना application form submit कर सकते हैं TGT post के लिए 4 साल का आपके पास में integrated degree होनी चाहिए अगर आप यहाँ पर बारवी पास candidate अपना application form submit कर सकते हैं elementary education का जो है diploma की है तो आप यहाँ पर अपना application form submit कर पाएंगे VC के साथ मैं दोस्तों आपको जो है education की सारी की सारी information आपको इसके official notification पर देखने को मिल जाएगी अगर मैं आप बात करूँ दोस्तों vacancies के update के बारे में तो देखें यहाँ पर जो vacancies रखी गई हैं आपको देखने को मिल जाएंगे total vacancies जो रखी गई है 17,386 पत रखी गई जिनके लिए आप अपना application form submit कर पाएंगे तो काभी अच्छी कासी vacancies है great opportunity आप सभी के लिए रखी गई है लगबग साढ़े 17,000 पतों पर यह vacancies निकाली गई है salary के बारे में अगर हम बात करें कि आपको यहाँ पर क्या salary provide की जाएगी तो दी के principal post के लिए 78,000 रुपे से 2,9,200 रुपे आपको यहाँ पर पर मिलने वाला है काभी अच्छी कासी salary आपको यहाँ पर मिलेगी voice principal post के लिए अगर आप अपना application form submit करते हैं तो 56,100 रुपे से 1,77,500 रुपे तक आपकी salary बनेगी इसी के साथ में PGT post के लिए 47,600 रुपे से 1,9,200 रुपे तक आपकी salary बनने वाली है PGT post के लिए 44,900 रुपे से 1,42,400 रुपे तक आपको salary दी जाएगी इसी के साथ में अगर आप librarian post के लिए apply करते हैं तो 44,900 रुपे से 1,42,400 रुपे तक आपको salary दी जाएगी जो कि काफी अच्छी कासी salary आपकी हाँ पर बनती है असिस्टेंट post के लिए आपको 44,900 रुपे से 1,42,400 रुपे और अगर आप यहाँ पर primary teacher music पत के लिए apply करते हैं 35,400 रुपे से 1,12,400 रुपे तक आपको यहाँ पर salary ओफर की जाती है तो KVS के अंदर आपको बहुत अच्छी कासी salary दी जाती है सबसे अच्छी खास बात है KVS की यही है NVS और KVS दोनों department इसे हैं जिनके अंदर आपको काफी अच्छी कासी vacancies जो है salary देखने को मिल जाती है अगर मैं आपर बात करूँ exam pattern के बारे में तो दीखें जो अगर आप principal post के लिए apply करते हैं तो यहाँ पर आपसे जो general English और general Hindi के 10-10 question पूछे जाएंगे 10-10 mark के रहेंगे जनरल नोलेज और इसी के साथ में दूस तो current अपलियर और reasoning ability से 10-10 question पूछे जाएंगे और 10-10 mark के रहेंगे education से समदीत 50 question 50 mark के रहेंगे और administration से और finance से समदीत 50 question 50 mark के रहेंगे total 1500 mark का paper रहेगा 1500 question साब से पूछे जाएंगे और 1500 minute आपको यहाँ पर मिलने वाले paper solve करने के लिए साथी में 60 number का आपका interview हाँ पर conduct करवाया जाएगा अगर मैं आपर बात करूँ voice principal post के लिए तो देखे जनरल इंगलिस और हिंदी से 10-10 question पूछे जाएंगे general knowledge, current aware, reasoning ability से आपके 10-10 question रहेंगे और यह भी आपके 10-10 mark के रहेंगे education और administration और finances से अमधित 50-50 question पूछे जाएंगे total 1500 mark का आपका paper रहेगा और 1500 question रहेंगे 60 number का आपका interview हाँ पर conduct करवाया जाएगा इसी के साथ में अगर मैं आपर बात कूँँ post graduation teacher के लिए मतलब PGT post के लिए तो यहाँ पर आपका पार थेट रहेगा इसमां आपसे subject से सम्मधित question पूछे जाएंगे 80 number का आपका subject से सम्मधित question पूछे जाएंगे 1500 mark का रहेगा वही 1500 question आपसे पूछे जाएंगे 60 mark का आपका यहाँ पर interview कंडेट करवाया जाएगा अगर आप TGT post के लिए apply करते हैं तो यहाँ पर वाई आपको जो है जर्नल इंग्लीज और जर्नल हिंदी से सम्मधित question पूछे जाएंगे साथी में जर्नल नोलेज, current affair और reasoning ability और computer literati से आपके 40 question के रहेंगे सिर्फ आपकी current affair 10 number की रहेगी 1500 question का paper रहेगा 1500 mark का आपका paper रहेगा 60 mark का आपका यहाँ पर भी interview conduct करवाई जाएगा TGT post के लिए यहाँ पर जो candidate apply करना चाहते हैं उनका भी same syllabus यहाँ पर रहने वाला है इसी के साथ में library and post के लिए आपको जो यहाँ पर questions पूछे जाएंगे जो literacy subject रहेगा उससे सम्मधि exam pattern अलग अलग देखने को मिलेगा साथ में दोस्तों syllabus का link आपको नीचे description box में provide कर दूँगा admit card से सम्मधि सारी के सारी information आपको इसकी official website पर देखने को मिल जाएगी तो आप इसकी official website को time time पर visit करके इसकी information ले सकते हैं या फिर आप हमारे youtube channel को subscribe कर सकते हैं आपको अमारे youtube channel पर भी इस बरती से सम्मधि सारी update देखने को मिल जाएगी इसी के साथ मैं अगर मैं आप बात करूँ KBS recruitment 2022 के posting zone के बारे में तो देखिए central zone से कहां कहां पर आपको posting दी जाएगी तो central zone से उत्तर प्रदेश, मद्ध प्रदेश और 36 गड़ में आपको जोईनिंग दी जाएगी North zone से चंडिगर, देली, हरियाडा, हिमाचल प्रदेश, जमू एंड कस्मिर, पंजाब और उत्राखंड में आपको जो है posting दी जाएगी आपको पोस्टिंग जाउन रहेंगे इसी के साथ मैं South zone से करनाटका, तमिलनाडो, अंधर प्रदेश, केरला, तेलागना, लक्षदीव, अंडमा, निकोबार, आइसलेंट से हापर आपको जो पोस्टिंग प्रवाइड की जाएगी North East zone से आपको आसाम, मेगाले, मनिपूर, मिजोरम, अनोनाचल प्रदेश, त्रीपुरा और नागलेंड में आपको ये जोइनिंग यहाँ पर प्रवाइड की जाएगी सो काभी अच्छी काची वेकेंसीज है, सारी की सारी डिटेल में आपको इस वीडियो के अंदर बता दिये कि कब से कब तक आपके अप्लिकेशन फोर्म स्टार्ट होंगे आपका syllabus क्या रहेगा, आपका exam pattern क्या रहेगा और दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सब्सक्राइब करने में किसी भी प्रकार की प्रोब्लम का सामदा करना पड़ रहे है उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटी के बटन को जरूर दबा लेना है ताकि जब भी मैं आपके लिए वो वीडियो अप्लोड करूँ तो उसकी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलत अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर वाय जैहिन दोस्तों